हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? दोस्तों, आप जब कई बार Bluetooth अपना कनेक्ट करते हो तो आपको ये problem देखने के लिए मिलती है कि आपका जो Bluetooth होता है ना, वो ऑन ऑफ नहीं हो पाता। यहाँ पे एक ऑन ऑफ का बटन होता है, वो यहाँ से मिसिंग है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को पूरी देखना है, इसका बिल्कुल सौ परसेंट सॉल्यूशन दोस्तों आपको बता दूँगा क्या problem होती है, कैसे इसको आप ठीक कर सकते हो। दोस्तों, आप जब ऐड Bluetooth पर क्लिक करते हो और Bluetooth पर जाते हो तो यहाँ पे ना एक एरर दिखता है आपको, कुड नॉट कनेक्ट। अब दोस्तों, इसको आप कैसे ठीक कर सकते हो मैं उसको बता देता हूँ। दोस्तों, इसके दो तीन स्टेप हैं, मैं दोनों तीनों के बारे में बात करूँगा, हो सकता है कि आपका किसी से भी ठीक हो सकता है। आपको सबसे पहले सर्च बार में टाइप करना है सर्विसेज। दोस्तों, सर्विसेज में जाने के बाद ना मैं आपको बता दूं, सर्विसेज ये सारी सिस्टम की सर्विसेज होती हैं, जैसे कि कैमरे की सर्विस होगी, वाईफाई की सर्विस होगी, ये कई बार स्टॉप हो जाती हैं, तो इसको आपको पहले देख लेना है कि ये रनिंग में है या नहीं। दोस्तों, आप देख सकते हो सर्विस में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखता है यहाँ पे Bluetooth ऑडियो गेटवे, आपको इस पर डबल क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक चीज़ देखनी होती है, एक तो ये मैनुअल या ऑटोमेटिक होना चाहिए, दूसरा जो सर्विस स्टेटस है यहाँ पर रनिंग होना चाहिए। तो दोस्तों ये बिल्कुल ओके है, अगर यहाँ पे रनिंग नहीं है तो आप इसको यहाँ से स्टार्ट कर सकते हो, यहाँ से, उसके बाद अप्लाई, फिर ओके। उसके बाद दोस्तों स्टेप नंबर टू की बात करते हैं तो आपको सिंपल सर्च बार में जाना है और सेटिंग्स पर जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ना आपको टाइप करना है ट्रबल शूट। आप जैसे ही ट्रबल शूट टाइप करते हो तो दोस्तों जो भी आपके सिस्टम में problem होती है आप उसका यहाँ से बहुत ईजी तरीके से पता लगा सकते हो। आप देख सकते हो दोस्तों ट्रबल शूट करने पर आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आता है खुल के। यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन दिया हुआ है एडिशनल ट्रबल शूट, आपको इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों जो भी आपके सिस्टम में कोई problem है आप, आप उसको यहाँ से चेक कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों Bluetooth में हमारे में problem है तो Bluetooth पर क्लिक करना है और रन द trouble shoot कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये डिटेक्टिंग problem, मतलब कि आपकी जो problem है सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर वाइज, वो इसको ढूंढता है कि क्या problem है, ड्राइवर मिसिंग है या फिर हार्डवेयर में कोई problem है। तो दोस्तों ये थोड़ा सा टाइम लेता है। यहाँ पे दोस्तों अभी लिखा हुआ आ रहा है कि डिवाइस है डज नॉट है Bluetooth, मतलब कि Bluetooth अवेलेबल नहीं है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कर देना है। दोस्तों इसका मतलब यह है कि इसके अंदर ना जो ड्राइवर वगैरह है ना वो प्रॉपर तरीके से नहीं है। तो दोस्तों आपको थर्ड स्टेप में करना ये है कि आपको दिस पीसी पे जाना है, मैनेज पर जाना है, उसके बाद जाना है दोस्तों डिवाइस मैनेजर में।
यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो डिवाइस मैनेजर में ना सारे हार्डवेयर्स आपके सामने शो हो चुके हैं। आप देख सकते हो ऑडियो, बैटरी, बायोमेट्रिक डिवाइस। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हो बी सीरीज़ में Bluetooth नहीं दिख रहा, जैसे कैमरा और कंप्यूटर यहाँ पे दिख रहे हैं। अब किसी पे भी एक पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे ना एक ऑप्शन आता है स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हो तो ये थोड़ा सा टाइम लेता है और स्कैन करने लगता है। उसके बाद दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि स्कैन करने के बाद आपको यहाँ पर Bluetooth शो हो जाता है, लेकिन यहाँ पर अभी भी Bluetooth अपना शो नहीं हुआ। अब दोस्तों दूसरा तरीका मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको एक चीज़ और देखनी होती है कि आपको ना यहाँ पे कोने में देख रहा हो, दिख रहा होगा नोटिफिकेशन का एक आइकन होता है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों जो भी हार्डवेयर्स होते हैं ना वो ऑन ऑफ वगैरह जो भी होता है वो दिख जाता है। आप देख सकते हो लोकेशन ऑन है अपनी, Bluetooth भी ऑन है लेकिन कनेक्टेड नहीं है। आप एक दो बार इसको ऑन ऑफ करके देखते हैं। अब दोस्तों अपना Bluetooth चेक करके देखते हैं चलता है या नहीं चलता। आप देख सकते हो Bluetooth का जो आइकन है दोस्तों आ चुका है ऑन ऑफ का। यहाँ से अगर हम ऐड करते हैं Bluetooth और दोस्तों देखते हैं कि स्कैन करके, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्कैन भी हो चुका है, जो कि नियर बाई अपने पास जो भी Bluetooth डिवाइस हैं वो शो हो रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपका वीडियो से भाई सॉल्यूशन होता है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब। और अगर दोस्तों कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय, धन्यवाद।